अलू प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब आज का हमाई टॉपिक है प्रत्याय जी हां पिछले क्लास में हमने प्रत्याय जाना था और प्रत्याय का मैंने परिभाः जाना था और परशे जाना था प्रत्याय कितने प्रकारके होते हैं मतलब बेसिक चीज जाना था प्रत्याय के बारे में और आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं क्युद्यन्थ प्रत्य और क्युद्यन्थ प्रत्य बहुत ही बहुत सारे होते हैं बहुत प्रकारक होते हैं तो हम उसको एकक करके देखेंगे तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कत्प्रत्य और कत्वत्प्रत् कत परतियाय के लगने से धातु के अंत में तह लगाता है यहां पर से लिखना चाहिए था इस परकार से कत परतियाय के लगने से धातु के अंत में तह लगाता है क्या लगता है और यह भूत काल का बोज कराता है मतलब कत्परतिय लगता है तो उसको भूत काल में बदल देता है जैसे की इजामपल में अपर लिखा है देखे एजामपल समझते हैं और भी अच्छे से समझने आएगा भू, भू मतलब होता है होना, भू का रूप चलता है भावती, भावता है भावनती, और भू में अगर कत प्रतिया लगा लेते हैं, तो हो जाता है भूता है, और भूता मतलब ड्राय वाला भूत नहीं होता है, भूता मतलब होता है हुआ, यह भूत काल का भूत का आता है, हुआ भू मतलव होना और भू ताह मतलव हुआ यह कतपट्य के लगने लगने के से लगा है यह बात नोटिस करना की दूश DRU नाहिए है तो जहां जहां दें करद पर आए लगना जरूरी है तो आप पहचान भी कर सकते हैं ऐसे देखिए दूसरा जो धात्यू बनाए रहे हैं जांपल गभं मतलब होता है जाना और गम में कत परतिया लगा है बन गया गता है इसके लाश्ट में आप देख पा रहे हैं तहा है और ये भी भूत काल में आ गया है और इसका हिंदियाट हुआ है गया इसका हिंदियाट क्या होता है गया गम मतलो होता है जाना और इसको कत परतिया लगाने के बाद बन जाता ह इसी पेड़ार से पठ मतलब होता है पढ़ना कत पते लगने के बाल हो जाता है पढ़ना नास्त बॉता है हुआ है और इसका हिंदी रथ हुआ पढ़ना पढ़ना पा मतलव की पीना पा जो है वो पीव का मूलूप है पीव मतलव होता है पीना और इसी का मूलूप होता है पा तो अगर पा में कत पर्टे लगाएंगे तो बनता है पीता मतलव पिया गया वद मतलव होता है बोलना और वद मतलव बोलना वद के लाश्ट में कत पर द्रिश्ट से पुलस कट इसकोल टू द्रिश्टा आप सम जो है लाश में ताह देख रहे होंगे एक मात्र ऐसा रिजाम पड़ है जिसमें ताह लगा हुआ है तो टाह कैसे आ गया तो बहुत ही शिंपन है मैंने संधी में एक नियम अताया था कि यदि कि वक्त के वाद तॉ हएं तो कि या होता है कि ता का बन जाता है आप संधी का वीडियो देखे होंगे तो आपको साइथ याद तो थह यहां पर आता है लेकिन टťा का बन यहां हमारा कट पढ़ते हैं जिसके लास्ट में तह जुड़या था है इसको बहुत ही असान सकते हैं कर दो सबस्क्राइब तो मतलब की कत परते हैं तो किसी और परते करें और यहां में तो यह को भी आद करना वहुत ज़रूई है तो यह था हमारा कट परते हैं बहुत ही आसान वहुत ही सिंपल है और अब हम जाल लेते हैं कत्वत परते हैं, तो आईए इसे भी देख लेते हैं, और अब बार है कत्वत परते हैं जानने का, तो आईए जानते हैं कत्वत परते में क्या होता है, दुशा नमर हमारा है कत्वत परते, कत्वत परते के लास्ट में वान लग जाता है, कत्वत पर का बोध कराता है कत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्व भूतवान इसमें आप नोटिस कीजेगा लाष्ट में वान लगा हुँआ है और भूतवान का मतलब भी होता है हुआ वह मतल्ब कोई काम जो है हो गया है तो यह भी भूत काल कहीं गोत कराता है गम गम मतल्ब होता है जाना और गम का कत्वत पर्ट्य लगने के बाद गत्वान बन्जाता है और आप लाश्च में देखिए तो वान जुड़ा हुआ है तो पहचानना एक दम बिलकुल आसान हो गय जोड़ने से लास्ट में क्या जाता है तो वहान लाइता है जीसा आप दएक पार है तो बहुत ही इजी सा ट्रिक है भाचालने का जिका हिंदियात क्या होता है तो भूत काल मुनाता है गत्वान अनतलों की गया चला गया पठ मतलब होता है पढ़ना, पठ में कत्वत पते लाएंगे, बन जाएगा पठितवान, मतलो पढ़ा गया, पा मतलब होता है पीना, इसका अभी मैंने बताया था पा का रूप चलता है पीव से, पीवती पीवता बनती, तो पा का अगर कत्वते पते ऐसे जोड़ते हैं, तो बनता है पीतवान, मतलो पी आगया, वद, वद मतलब होता है बोलना, और वद का हम कत्वत पते जोड़ें, तो बन जाता है वदितवान, मतलो बोलना गया, क्री मतलो करना, और क्री को कत्वत पते जोड़ेंगे, बनेगा क्रितवान, मतलो की आगया, और द्रिष मतलो देख कृत्त प्रते ने किट्था क्रिस्ट वान नमे लगा है कि नहीं लगा है सब के last मेंग लगा है तो बहुत ही simple और आशान साथ ठीक है पहला मने बता है आपको Crypt पर आउयर्ट परत्य लास्ट मेंग लगा होना चाहिए जैसे कि मैं आप पे लिखा हूं तो ये था आज के हमारे दो प्रतिय है, और हर रोज मैं ऐसे ही एक वीडियो लाऊंगा, जिसमें दो प्रतिय बताऊंगा, ताकि आप एक छोटे सी वीडियो में आच्छे समझे। कोई confusion नहीं होगा, दो ही topic जानेंगे, और अच्छे समझेंगे, अच्छे स्क्षेंगे, तो कोई confusion नहीं होगा, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, आपको कैसा लगए वीडियो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझे बता सकते हैं, और हां आपको आगे किस टॉपिक वीडियो चाहिए ये भी आप मुझे लिख सकते हैं, तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक टॉपिक के साथ, अब तक लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, बाबाई, जाहिंद!